हे मेरे भगवान शिव काले धागे की आपकी इस वीडियो को जो भी सच्चे दिल से लाइक करें। उसके दुख, दर्द, पीड़ा, गरीबी तमाम परिशानी दूर कर देना। हे मेरे महादेव, हम सब आपकी ही संतान है। हमसे यदि कोई भूल हो जाए तो हमें एक शमा करे वीडियो को लाइक जरूर करें। मेरे महादेव का महीना शुरू हो चुका है। भगवान शिव को सावन का राजा भी कहा जाता है। वर्शा रितु फसल आदी प्रकृती आदी पहाडों से बहते जरने साक्षात महादेव का स्वागत करते हैं। प्रकृती भी शिव के आने का बड़ी हर्शोलास के साथ स्वागत करती है। इस बार सावन 22 जुलाई से शुरू हुए हैं और 19 अगस्त तक चलेंगे। ऐसे में सावन का पावन महीना पवित्र दिन, पवित्र पल गंगाजल से भी पवित्र सावन का महीना खत्म होने से पहले। शरीर के इस भाग पर आज ही बांधे एक काला धागा शिव जी की क्रिपा से, जगदंबा की क्रिपा से, काल भैरव की क्रिपा से, शनी महाराज की क्रिपा से हनुमान जी की कृपा से घर में धन धान्य के भंडार भर जाएंगे। अनपड अंग्रेज सभी लोग पहनते हैं। अगर आज का जो वीडियो आपने मिस कर दिया तो समझो आपने साक्षात कालों के भी काल महाकाल की कृपा को ठुकरा दिया है। धनलक्षमी आपको कभी नहीं मिलेंगे तो वीडियो को पूरा जरूर देखें और एक लायक जरूर करें। आज हम बताएंगे शरीर के किस अंग पर बांधे काला धागा और क्यों बांधे काला धागा। दोस्तों आपने कई बॉलिवूर की अभिनेत्रियों को शरीर पर काला धागा बांधे हुए देखा होगा। कई बड़े उद्योगपती काला धागा शरीर के विशिष्ट हिस्से में बांधते हैं। यहां तक कि अगर आप ध्यान से देखें, तो हमारे प्रधान मंत्री के हाथों में भी आपको काला धागा बंधा हुआ दिख जाएगा। तो कहीं यह सक्सिस का महामंत्र तो नहीं है? क्या यह उनकी सफलता के पीछे का राज है? आखिर लोग काले धागे क्यों पहनते हैं? शायद आपने इस बारे में कभी सोचा ही नहीं होगा। कई लोग सोचते हैं यह अंदविश्वास है अगर अंदविश्वास होता है तो आप इस बात पर भी आप तो बड़े-बड़े उद्योगपती अपने हाथों में गले में पैरों में काला धागा कभी नहीं पहनते बिना सरपैर की बाते करने वाले आपको बहुत मिल आज हम इस वीडियो में पूरा तर्क दे रहे हैं सबूत के साथ वैसे अगर देखा जाए तो काला रंग नकारात्मक उर्जा को उत्पन करता है और इसी लिए किसी भी पूजा पाथ या शुब कारे में काले रंग के कपड़े नहीं पहने जाते लेकिन दोस्तों काले वस् काले रंग काले रंग का उजला सच यही है कि इसे ईश्वर ने भी श्रेष्ठ माना है काले रंग की महत्व को तो स्वयम शक्ति की देवी मा काली भी बताती है आपने भगवान विश्णू की अनेक मूर्तियां मंदिरों में देखी होंगी लेकिन जैसा प्रभावशाली ग वो किसी अन्यधातों और पत्थरों से बनी मूर्तिका नहीं है। पत्थरों से बनी मूर्तिका नहीं है। पत्थरों से बनी मूर्तिका नहीं है। तब आपको एक अलग से पुजारी जी एक काला धागा जरूर देते हैं ये काला धाम। धागा हमें तब प्राप्त होता है। हम पुजारी जी को अपना काला धागा दे देते हैं। तब पुजारी जी बदले में भगवान के चरणों का काला धागा उठाकर आपको प्रसाद के रूप में देते हैं। काला धागा लगभग सभी स्थानों पर धार्मिक यात्रा पर उपलब्ध किया जाता है, जो कि सिद्ध होता है। काला धागा दो रुपए, पांच रुपए, दस रुपए, बीस रुपए में बड़ी आसानी से उपलब्ध हो जाता है। काला धागा भयंकर से भयंकर नकारात्मक्ता को नश्ट करता है और बल प्राप्त करता है। मुख्यतय नकारात्मक्ता जो आपके हर काम में बाधा लाती है, घर में अशुपता लाती है, वो इससे खत्म हो जाएगी। यही नकारात्मक्ता आपके जीवन में रोडा बनकर खड़ी हुई होती है। आप चाहे कितनी भी महंत मशक्कत कर लो, अपेक्षा अनुसार आपको उसका फल नहीं मिलता। परिणाम धन की कमी हो ही जाती है, आर्थिक समस्याएं सताने लगती है, चिन्ता बढ़ती है, चिन्ता साथ में कلेश लेकर आती है और फिर परिवार में अशांती छा जाती है, और फिर पति-पत्नी के बीच का समवाद गायब हो जाता है। लडाई जगडे उसकी जगह ले यहां नकारात्मक्ता आने के कई कारण हो सकते हैं। फिर भी पर्याप्त सफलता हमसे कोसों दूर होती है। लेकिन आज का यह उपाय ऐसा प्रभावशाली है जो आपके ऊपर कोई भी नकारात्मक्ता शक्ती को हावी नहीं होने देगा। हो सके तो वह आकर हम आपके कमेंट के रिपलाई में जरूर बता देंगे। वीडियो लाइक करना ना भूले ये उपाय करने के लिए आपको चाहिए होगा रेशमी या सूती काला धागा थोड़ा सा हट के उपाय है। काला धागा बांधने की प्रथा आज की नहीं है। कई सालों से इसे हाथ, पै, गले और बाजू में बांधा जाता रहा है। मूल रूप से इसे नजर से बचने के लिए शरीर में बल प्राप्त करने के लिए कमजोरी को दूर करने के लिए दुश्मन से बचने के लिए बांधा जाता है। दरसल काला धागा और भी कई मुसीब्तों समस्याओं से बचा कर व्यक्ति को अमीर तक बनने के काम करता है। दोस्तों, वास्तव में हमारा शरीर पंच तत्वों से मिलकर बना है। यह पंच तत्व है पृत्वी, वायू, अगनी, जल और आकाश। इनसे मिलने वाली उर्जा हमारे शरीर का संचालन करती है। इनसे मिलने वाली उर्जा से ही हम सभी सुक्षविधाओं को प्राप्त करते हैं। जब किसी इंसान की बुरी, हाई और नजर हमें लगती है। तब इन पंच तत्वों से मिलने वाली संबन्दित सकारात्मक उर्जा हम तक नहीं पहुंच इसलिए शरीर पर काला धागा बांधा जाता है, काला रंग नजर लगाने वाले की एकागरता को भंग कर देता है। इसलिए शरीर पर काला धागा बांधा बांधा जाता है। यह काला रंग सदैव बुरी शक्तियां से रक्षा करता है, तो सावन सुमवार या सावन के किसी भी समय काला धागा लेकर आपको नजदीक के किसी शनी मंदिर या हनुमान जी के मंदिर चले जाना है। अगर आप शनी मंदिर जाते हैं, तो शनी देव को जो सरसों का तेल चड़ाया जाता है, उस तेल में काले धागे को थोड़ा सा डुबो देना है, या फिर थोड़ा सा वो तेल उस धागे पर लगा देना है। अगर आप हनुमान मंदिर जाते हैं, तो हनुमान जी के चरणों का सिंदूर इस धागे पर आपको लगाना है, और साथ ही आपको धागे में साथ गांठे लगानी है। पारिवारिक जीवन में कलेश कला हो, हर एक समस्या भगवान को बताते हुए एक गांठ बांध ले। इस तरह से आप साथ समस्याओं है तू साथ गांठ लगा दे। फिर भगवान के चरणों में एक दीब जलाकर उम्शंश निश्चराए। नमः इस मंत्र का 21 बार जाब इससे क्या होगा? पुजारी जी होते हैं, उनको काला धागा दे दे और उनसे कहें यह काला धागा हमें अपने बच्चों के लिए चाहिए या अपने लिए चाहिए? या जो बीमार है उसके लिए चाहिए? तब पुजारी जी उसी के अनुसार उस काले धागे को सिद्ध करते हैं और आपको आपको जो समस्या है काला धागा लेते समय पुजारी जी को वही समस्या बताएं, तभी ही आपको काले धागे का विशेश फल मिलेगा और वैसा ही अपना काम करेगा। उनकी तंदुरुस्ती बन जाती है। चुपचाप अपने घर चले जाना है, फिर उस एक रात के लिए उस धागे को आपको अपने घर के मंदिर में रख देना है। अब उस धागे को अपने या जीस भी व्यक्ती के लिए आप ये उपाए करना चाहते हैं, उस व्यक्ती के बाजू में आपको बांध देना है। अगर आपने बड़ा धागा लिया है, तो आप अपने परिवार के सभी सदस्यों के बाजू में ये बांध सकते हैं। ये एक रक्षा कवच की तरह काम करता है। इस बात का ध्यान रखें कि इस धागे में से किसी भी गाउंट को कैंची या बलेड नहीं लगना चाहिए और इस धागे के साथ शरीर पर कोई दूसरे रंग का धागा नहीं होना चाहिए। अगर आप इसे काटना चाहते हैं तो किसी दिवार पर गिसकर इसके कई हिससे कर ले और परिवार में सभी को बांध दे। इस से आपके घर में कभी कोई नकारात्मक्ता प्रवेश नहीं कर पाएगी लेकिन सावन समाप्त होने से पहले ही बांधे आसपास की बुरी शक्तियां दूर चली जाएंगी। धर्म शास्त्रों के अनुसार, वेदों के अनुसार माना जाता है कि जीस घर में द्वार पर ही नकारात्मक्ता हो तो उस घर में कभी लक्ष्मी प्रवेश नहीं करती। इसी लिए जो घर का द्वारा होता है, वहाँ पर सकारात्मक्ता आने के लिए काला धागा तुभिया बांधना ही पड़ेगा। सकारात्मक उर्जा के कारण घर परिवार में खुशाली आएगी। दोस्तों अगर आपके दामपत्य जीवन में परिशानिया है, आपस में नहीं बनती, अन्बन होती ही रहती है, तब आपको अपने बिच्छोने पर बेड़ शीट के नीचे ऐसा ही अभिमंत्रित करके सवा मीटर धागा रखना है, इस धागे को तकिये से एक फिट नीचे आडा रखना है, ताकि आप दोनों जब सो जाए, तब आप दोनों की पीट इस धागे पर आनी चाहिए, इस धागे को रखने से पती पत्नी के बीच का तनाव दूर हो जाता है, आपसी सने बढ़ जाता है, सुख में प्रेम जीवन की प्राप्ती होती है, और हा, मंदिर मे उस दामपत्य जीवन की समस्या बोल कर गांट मारना ना भूले, ये धागा आपके दामपत्य जीवन में खुशियां जरूर लाएगा, तंत्र शास्त्र के अनुसार छोटे बच्चे जो होते हैं, शिशु होते हैं, उनकी कमर पर कंधनी जरूर बांधनी चाहिए, कैसे बा बांधना क्यों है, जरूरी देखिये चोटे शिशु जो होते हैं, अक्सर उन्हें जब वह बड़े होते हैं, हाइड्रोसील की समस्या हो जाती है, यह सब नजर दोश के कारण होता है, जब हमारा बच्चा सवस्त होता है, मोटा होता है, हेलती होता है, तो लोग उसके प्र वाशा में हाइड्रोसील केहते हैं, यहां तक की वेरिकोसिल भी हो जाता है, और शिशु जब बड़ा होता है, तो उसकी पूरी जिंदगी बरबाद हो जाती है, वह दोर नहीं सकता, पुलिस विभाग में भरती नहीं हो सकता, मिलिटरी फोस में भरती कभी नहीं हो सकता, उन्हें उठने बैठने में भी दिक्कत होती है, पूरी जिंदगी बरबाद हो जाती है। इसलिए बुजर्ग कहते हैं कि बच्चे या शिशु की कमर पर काला धागा जरूर बांधना चाहिए, जब तक कि शिशु ठीक से बढ़ा ना हो जाए। महीने से लेकर चार साल तक की उम्र तक बच्चों को काला धागा या कंधनी अवश्य बांधना चाहिए। तंत्र शास्त्र में सपष्ट लिखा है, बच्चे की कमर पर कंधनी या काला धागा जरूर बांधना चाहिए। हमारी वीडियो में आप देख सकते हैं कि इस प्रकार की होती है, कंधनी आप कंधनी नहीं बांधना चाहते हैं, तो काला धागा जो सिद्ध होता है, किसी भी पुजारी जी से ले आए उसमें आप एक कोड़ी बांधे और बच्चे की कमर पर बांधते है। ये बहुत ही शुब होता है। इस से कोई नजर नहीं लगती और उनके जो अंड कोश होते हैं सवस्त रहते हैं। शरीर बलवान और हेलती हो जाता है। उनकी ग्रोथ अच्छे से होगी। दोस्तों, अगर आपके परिवार के किसी सदस्य को नजर लग गई है, किसी की बुरी नजर का दोश लगने के सारे लक्षन दिख रहे हैं, तो उस व्यक्ती की बाजू में विशेश तोर पर इस काले धागे को बांधना ही चाहिए। दोस्तों, वैसे तो यह उपाय तुरंत असर दिखाना शुरू कर देता है, लेकिन अगर आपको लगे कि इसके प्रभाव में कमी है, यह उतना असर नहीं दे रहा है, तो हर शनिवार को या मंगलवार को एक दिन आपको उसी काले धागे को मंदिर ले जाकर फिर से अभी मं दोस्तों, नकारात्मक चीजों का प्रभाव बहुत ज्यादा होने पर इस तरह से धागे की फिर से शक्ती बढ़ाने का काम करना पड़ता है, अगर आप उस दिन मंदिर जा नहीं सकते हैं, तो आप जब भी घर में धूब दीब करते हैं, तब उस धागे को दीब के उपर स साथ बार घूमा कर मंत्र बोल देंगे तो उस धागे की शक्ती पुनर जीवित हो जाएगी, बहुत ही प्रभावशाली, अत्यंत सरकारी उपाय है, ये कितनी भी बुरी परिस्थितियों में आप गिर गए हो, ये आपको उसमें से उबार लेता है, ऐसा कहा जाता है कि कई पार कई चीजें आपको ठीक नहीं कर पाती है, वहां एक छोटा सा काला धागा आपको कई सारी परिशानियों से बचा सकता है, ग्रह पीडा, वास्तु दोश, बुरी शक्तियां हर तरह की समस्याएं दूर होकर घर में सुक, शांती, समरिध्धी और धन की आवक बनी रहती है, असल रूप में जीवन में सुरक्षा के साथ साथ विलासिता भी मिलती है, तो ये उपाई जरूर करके देखें और सारे दुख समस्याओं को जिंदगी से दूर फेंके, सुहागिन महिला का मंगल सूत्र किसी कारण बस खराब हो गया है, या गले में आपने धारन नहीं किया है, तो उसकी जगह आप सिद्ध करा हुआ एक काला धागा पहन सकते हैं, मंगल सूत्र की तरह ही काम करता है, काला धागा माता काली के द्वारा से लेकर आए एक काला धागा और सुहागिन महिलाएं अपने गले में धारन कर ले, इस से मंगल सूत्र के ना होने का दोश आपको नहीं लगेगा बड़ा ही शुब होता है काला धागा मंगल सूत्र में भी काला धागा ही लगा होता है सच्चे दिल से कमेंट बॉक्स में लिखना ना भूले हर हर महादेव ओम नमः शिवाय एक लायक जरूर करें